जैहिन दोस्तों, आज कोरोना का कहर महामारी बनकर पुरे विश्व में फैला हुआ हैं, यहां पर पुरे विश्व में कोरोना के विरुद युद छुड़ा हुआ हैं, तो इस पर एक पंक्ति हैं, देशभक्ती है दिखानी दुबक जाओ घर मी, जो नोबेल कोरोना है, तो चीन से चल कर पुरी दुनिया से होते हुए भारत में आ चुका हैं, इस कोविड नैंटिंग यानि कोरोना वाइरस डिजिज दोहजार उनैस से बचने का एक मात रुपाय है सोसल डिस्टेंसिंग, सोसल डिस्टेंसिंग मतलब किसी दूसरे ब्यक्ती से मिलते समय मिन्मम एक मीटर यानि तीन फिट का दुरी बनाये रखना, सोसल डिस्टेंसिंग ही है कोरोना से बचनी का एक मात रुपाय, नरेंदर मोधी ने भी कहे हैं, आने वाले कुछ सप्ता तक जब बहुत ज़रूरी हो, तभी अपने घर से बाहर निकले, यह जनता कर्फ्यू, कर्फ्यू नहीं, बलकि केर फोर यू है, कोरोना से बचने के लिए, घरों में दुबक कर रहना चाहिए, कोरोना से बचने के लिए, घरों में दुबक कर रहना चाहिए, हरदम डरे, हाथ धोकर भोजन करे, यह सिख होना चाहिए, मिले तो हाथ न मिलाए, एक मिटर दुरी से ही नमस्ते करे, ऐसी सिख होनी चाहिए, क्रांती लाने के लिए, क्रांती बीर होना चाहिए, क्रांती लाने के लिए, क्रांती बीर होना चाहिए, हरदम डरे, कोरोना भागाए, ऐसी धीर होना चाहिए, क्रांती बीर होना चाहिए, क्रांती बीर होना चाहिए, क्रांती का मतलब है, कोई रोड पर ना निकले, पीम नरिद मुदी जी ने कोरोना का मतलब बताया है कोई रोड पर ना निकले Symptoms of Corona Virus सुनियेगा कोरोना वाइरस का symptom क्या है थोड़ गार से सुनियेगा कोरोना का लक्षण वही है सुनियेगा कोरोना का लक्षण वही है जो है जुकाम का तुरणत जाए होस्पिटल जाच कराए कोरोना का कोरोना से बचने के लिए पूरे भारत में हुआ लोगडान राज भी पीछे न रहा, सकती से पालन करता रहा लोगडान पंजाब ने लगाया कर्फियो केरल किया ब्रिक दचेन ने शुनियेगा जो भारत में कितने सारे मरीज हैं इसके बारे में भारत में आज तक उनैसो पैसट मरीज हुए संक्रमित सत्रस चौसट लोगों का चल रहा इलाज 151 लोग हो गए स्वस्त वापस आये घर परन्तु 50 लोगों की हो गई सहादत तो पीम नरेंद मोदी जी इसके बारे में बोले हैं 22 मार्च को सुबह 7 बजे से 9 बजे तक सभी देशवास्यों को जनता करफ्यू का पालन करना है इस दोरान कोई बाहर ना निकले इन्होंने कुछ दिनों के पहले ये बोले थें जनता करफ्यू का पालन करें और इस दोरान कोई बाहर ना निकले जनता करफ्यू का मतलब हुआ केरफोर यू तो अब जानते हैं कि कोरोना है क्या आखिर कोरोना क्या है सुनियेगा कोरोना है सार्स का सदसे जो देता है जुकाम का लक्षन फैलाता है रोग डुबा देता है नईया कहलाता है कोरोना कोविट नैंटीन हम देखेंगे कि हो डज कोविट नैंटीन अस्प्रेड कोविट नैंटीन यानी कोरोना किस दरफ फैलता है सुनियेगा एक को हुआ कोरोना दुजे को भी होगा रोग एक ने खासा चिका थुका गिराये डोपलेट्स वस्तु और सर्फेस पर दुजे ने टच किया वस्तु खुजलाया आख कान नाख को कोरोना वाइरस इंटर किया मुल्कस में जहां बनाया अपना घर कोरोना गया फेफड़ा पास चुपके से बनाया सूजन एक को हुआ को रोग दुजे को भी होगा रोग अब देखें कि देशभक्ति कैसे हमें को दिखानी है देशभक्ति में यह नहीं है कि सरहत पर जाकर और यूद करते रहें देशभक्ति का मतलब यह भी है कि घरों में दुबक कर रहें इसके बार में बुला गया हम देशभक्ति है दिखानी तु दुबक जाओ घर मी देशभक्ति है दिखानी तु दुबक जाओ घर में अभी तु है लोक्डोन नहीं तु करफ्यू भी जेलोगे काता हैं दिस भक्ति है दिखानी तु दुबख जाओ घर में अभी तो है लॉक्डान नहीं तो करिफ्यू भी जेलोगे भगवान ना करे यह इटीली जैसा हाल हो नहीं तो तडप तडप कर रह जाएंगे इसलिए कहते हैं द्यान चे सुनो दिस भक्ती है दिखानी तु दुबख जाओ घर मी लर्ण at home, reading, blogging जैसा काम करो दिस भक्ती है दिखानी तु दुबख जाओ घर मी कोरोना हारेगा, इंडिया जीतेगा ठैक्स पर वाचिंग सबस्क्राइब करें, लाइक करें कमेंट करें कि आपको यह वीडियो कैसा लगा एंड शेयर करना ना भूले थैंक यू